हाय दोस्तों, मैं shreekant sir नए क्वेश्चन के साथ फिर मैं एक बार। तो सौरमंडल से क्वेश्चन मैं पार्ट वन में कराया था, तो चलिए नया वीडियो देखता हूँ यहाँ पर, ठीक है। ठीक है, तो चलिए फटाफट थोड़ा सा देखिएगा, ठीक है। इसमें करीब आपका पचास से साठ क्वेश्चन है, ठीक है। तो फटाफट थोड़ा सा करिएगा, ज़्यादा बेटर होगा। तो पहला क्वेश्चन है कि सौरमंडल के मुखिया कौन होता है, तो जल्दी आप देख लिए होंगे। तो सौरमंडल का मुखिया जो है सूर्य होता है। कौन होता है? सूर्य होता है, राइट आंसर। चलिए अगला देखते हैं, उपग्रह कौन सा है। तो सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह, तो सबसे उपग्रह जो है बृहस्पति का जो है गैनीमेड है, ठीक है। उपग्रह कहेगा तो गैनीमेड और ग्रह कहेगा तो बृहस्पति, ठीक है। और चलिए आगे चलते हैं। अगला है पृथ्वी के नज़दीक वाला ग्रह कौन है। तो पृथ्वी के सबसे नज़दीक ग्रह जो है वो शुक्र है, क्योंकि शुक्र को जुड़वा भाई बोला जाता है, इसलिए पृथ्वी के सबसे नज़दीक वाला ग्रह जो है शुक्र है। अगला क्वेश्चन है कि ग्रह की संख्या कितनी है। तो जब भी आंसर था गैनीमेड, लेकिन अब दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह कह रहा है, तो उसका ना भूलें, अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें, ठीक है, और सब्सक्राइब करें चैनल को, ठीक है। दूर स्थित ग्रह, तो सूर्य से सबसे दूर जो है कौन है? पहले प्लूटो था, लेकिन अब प्लूटो हट गया है, तो वरुण है। कौन सा है? वरुण है। अगला क्वेश्चन है कि सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह कौन सा है। चलिए देख लीजिएगा, सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह कौन सा है। तो सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह जो है बुध है। कौन है? बुध इज राइट आंसर। और ये जो है सूर्य के सबसे नज़दीक है। तो देखिए अगला क्वेश्चन है कि सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है, तो आप मार दिए होंगे कौन है? बुध है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि नंगी आंखों से कितने ग्रह को देखा जा सकता है पृथ्वी पर से, यानी पृथ्वी पर ना भी कहा जाए तो आप समझ जाइएगा कि नंगी आंखों से कितने ग्रह को हम देख सकते हैं। तो नंगी आंखों से हम सिर्फ पांच ग्रह को देख सकते हैं, वो भी कौन कौन? तो जो भी जो है आपका नाम है दिन के नाम से, जैसे बुध, शुक्र, शनि, बृहस्पति, मंगल, है ना, ये सब जो भी है दिन के नाम से, तो सभी को हम देख सकते हैं।
अगला कि शुक्र आकाशगंगा का नाम क्या है? तो हम में कितना होता है? तो सूर्य का सतह का तापमान से आ गया होगा छः हज़ार डिग्री। तो केंद्र पर होता है जो होता है वन पॉइंट फाइव क्लियर। आगे चलते हैं, हमारे आकाशगंगा का आकार कैसा? अभी हम पूछे कि हमारे आकाशगंगा का नाम क्या है, तो हमारी आकाशगंगा का नाम जो है मिल्क वे या दुग्ध मेघला है। लेकिन अब कह रहा है कि आकार कैसा है, तो हमारी आकाशगंगा का आकार जो है सर्पिलाकार है। कैसा है? सर्पिलाकार है। अगला कि पृथ्वी के किन दो ग्रहों के बीच स्थित है? पृथ्वी जो है किन दो ग्रहों के बीच स्थित है? तो पृथ्वी जो है, आप इसको आंसर मारिएगा तो शुक्र और मंगल, शुक्र और मंगल, यानी जो पृथ्वी है शुक्र और मंगल के बीच स्थित है। आगे पृथ्वी के जुड़वा बहन कौन है? तो पृथ्वी का जुड़वा बहन वही होगा जो पृथ्वी के नज़दीक होगा। तो पृथ्वी के नज़दीक शुक्र है, यानी जुड़वा बहन शुक्र है, ठीक है। और ये शुक्र और मंगल के बीच में स्थित है पृथ्वी। क्लियर। अगला है कि सूर्य के एक चक्कर सबसे पहले कौन लगाता है? तो जो शुक्र के सबसे न-, सूर्य के सबसे नज़दीक होगा, तो सूर्य के सबसे नज़दीक कौन है? बुध है। तो बुध है जो सबसे कम समय में यानी अट्ठासी दिन में लगाता है बुध, ठीक है। कौन? बुध अट्ठासी दिन में, ठीक है, अट्ठासी दिन में लगाता है। क्लियर। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, बृहस्पति कौन सा ग्रह है? बृहस्पति कौन सा ग्रह है, कौन सा रंग का है? सॉरी, बृहस्पति कौन सा रंग का है? तो बृहस्पति जो है पीला है। कैसा है? बृहस्पति पीला है, पति है पीला, ठीक है। और सूर्य जो है, पृथ्वी है जो नीला है, पृथ्वी कैसा है? नीला है, ठीक है। इसको कंठस्थ कर लिया। लाल ग्रह किसे कहा जाता है? तो मंगल को। नीला ग्रह किसे कहा जाता है? तो पृथ्वी को। पीला ग्रह किसे कहा जाता है? तो बृहस्पति को। ये सब कंठस्थ कर लीजिएगा आप, ठीक है, अगर आप कंपटीशन की तैयारी करते हैं तो। और उसमें भी आर्मी का या एस एस सी जी डी का, ठीक है, या ग्रुप डी का, सब में क्वेश्चन ही आता है। तो इसलिए देखिए टोटल वीडियो, क्योंकि अब बहुत सारा इसमें डाला गया है, स्किप करके ना देखिएगा, आराम से सेट मारिएगा, ठीक है। आगे, सबसे अधिक चमकीला ग्रह कौन सा है? सबसे अधिक चमकीला ग्रह कौन सा है? तो सबसे अधिक चमकीला जो है शुक्र है, शुक्र, क्योंकि सबसे गर्म कौन है? शुक्र, तो इसलिए सबसे चमकीला जो है शुक्र है। क्लियर। अगला चलते हैं, अगला है सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? तो सबसे गर्म जो है, जो चमकीला होगा वो गर्म होगा, तो यानी शुक्र जो है चमकीला भी है और गर्म भी है। कौन है? शुक्र, ठीक है, क्लियर। चलिए अगला आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं ध्यान से।
चलिए अगला क्वेश्चन है कि नीला ग्रह के नाम से जाना जाता है। तो अभी मैं बता रहा था कि नीला ग्रह के नाम से किसे जाना जाता है, तो नीला जो है पृथ्वी ग्रह को कहा जाता है, ठीक है। कौन सा ग्रह उल्टा घूमता है? तो उल्टा कौन कौन से ग्रह घूमता है, ध्यान दे लीजिएगा। तो उल्टा घूमता जो है अरुण और वरुण है, अरुण और, सॉरी अरुण और शुक्र है, यानी क और ग, यानी आंसर हो जाएगा आपका घ, ठीक है। अरुण और शुक्र जो है उल्टा ग्रह है, उल्टा घूमता है पृथ्वी के अपेक्षा, क्लियर। शनि ग्रह, ग्रह, ग्रह में कितने वलय हैं? तो आप जानते हो कि शनि में कितने वलय हैं, तो शनि में सात वलय हैं। कितने वलय हैं? सात वलय हैं। इसलिए वलयों वाला ग्रह किसे कहा जाता है? शनि को। अभी ये भी याद रखिएगा, वलयों वाला ग्रह किसे कहा जाता है? शनि को। पृथ्वी सूर्य का एक परिक्रमा कितने दिन में लगाता है? तो आप जानते होंगे तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटा। कितना दिन? तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटा। यही छः छः घंटा बढ़ता है तो साल में चार घंटा, चार साल बाद एक दिन बनता है, तो वही लीप ईयर होता है तीन सौ छियासठ दिन का, ठीक है। तो ये ध्यान दे लीजिएगा, लिख लीजिएगा, एक्स्ट्रा जो भी मैं बोलता हूँ उसे लिख लीजिएगा। पृथ्वी के उपग्रह की संख्या कितनी है? तो पृथ्वी का एक उपग्रह है जिसे कहा जाता है चंद्रमा, ठीक है। हमारे पृथ्वी के एकमात्र जीवाश्म उप, उपग्रह कौन है? वो है चंद्रमा। पृथ्वी का जीवाश्म उपग्रह का नाम क्या है? तो वही चीज़ वही मैं बता रहा था मैं, चंद्रमा, ठीक है। आगे चलते हैं, एक मंदाकिनी में कितने तारे होते हैं? एक मंदाकिनी में कितने तारे होते हैं? तो एक मंदाकिनी में जो है सौ अरब तारे होते हैं। कितने होते हैं? सौ अरब तारे होते हैं, क्लियर। तो आप देखिएगा कि आप साठ, पचपन से साठ क्वेश्चन उसमें कितना मारे, वो ज़रूर हमें कमेंट में बताइएगा, ठीक है। कितना क्वेश्चन आप सही किए, ये आप लोग का एक टारगेट है, क्या पढ़े हैं आप लोग। सूर्य एक क्या है, क्योंकि अब जो है एग्जाम भी आप लोग को पच्चीस जुलाई, जीडी वाला के पच्चीस जुलाई है, क्लर्क और जो है ये सब का उनतीस को है, नर्सिंग को उनतीस अगस्त, तो ध्यान दे लीजिएगा। सूर्य एक क्या है? तो सूर्य एक गैस का गोला तो है ही, लेकिन ऑप्शन वो नहीं है, तो अब तारा है। सूर्य क्या है? तारा। तारा किसे कहते हैं? तो जिसमें ए, क्या बोलते हैं, ए, गैस होता है, जिसमें अपना लाइट होता है, उससे ये ध्यान दे लीजिएगा। फिर इसको हम बोलते हैं, ठीक है। अगला है कि ब्रह्मांड में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा गैस है? तो ब्रह्मांड में जो है आपका सबसे ज़्यादा हाइड्रोजन है, इकहत्तर प्रतिशत क्या है? हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन है। और हीलियम कितना है? तो 26.5 प्रतिशत जो है हीलियम है, क्लियर। ये यही जो है चार हाइड्रोजन एक हीलियम का निर्माण करता है, जिसके कारण सूर्य में प्रकाश है, ये ध्यान दे लीजिएगा। अगर वायुमंडल में कहेगा तो वायुमंडल में सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन है अठहत्तर प्रतिशत, ठीक है। और ऑक्सीजन जो है इक्कीस प्रतिशत है, अगर लग, कंफर्म कहें तो बीस पॉइंट सिक्स एट, आप याद कर लीजिएगा। ऑक्सीजन कितना है? ऑक्सीजन जो है आपका वायुमंडल में इक्कीस प्रतिशत या फिर कहा जा सकता है बीस पॉइंट सिक्स एट है, ठीक है। तो बहुत अच्छा अच्छा जानकारी दिया जाएगा। और नाइट्रोजन जो है अठहत्तर प्रतिशत है। कितना है? अठहत्तर प्रतिशत वायुमंडल में। और अगर पृथ्वी पर पूछा जाए तो पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन है, पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन है। शनि के पास कितना उपग्रह है? तो शनि के पास फास्ट इसलिए करवा रहा हूँ कि ताकि आप लोग का टाइम नहीं जाए और टोटल क्वेश्चन रिवीजन हो जाए। शनि के पास कितने उपग्रह हैं? तो शनि के पास चौरासी है, ये नया अपडेट है, चौरासी है। शनि के पास कितने हैं? चौरासी। सबसे अधिक उपग्रहों वाला ग्रह कौन है? शनि है, क्योंकि सबसे ज़्यादा भी उपग्रह उसी के पास है। मंगल के पास कितना चंद्रमा है? चंद्रमा यानी उपग्रह, चंद्रमा मतलब उपग्रह। तो मंगल के पास दो चंद्रमा है जिसका नाम है फिबोस और डीमोस, फिबोस और डीमोस, ठीक है। बृहस्पति के पास कितना चंद्रमा है? तो बृहस्पति के पास जो है आपका सेवेंटी नाइन चंद्रमा है, उनासी चंद्रमा है। कितना है? सेवेंटी नाइन, ठीक है। चौरासी अभी बता दिया मैं शनि के पास और उनासी को है बृहस्पति के पास, ठीक है। आगे है, आगे मैं बताता हूँ सौर मंडल का केंद्र कौन है? तो सौर मंडल का केंद्र जो है सूर्य है। सौर मंडल का केंद्र, ब्रह्मांड का केंद्र ये जो है सूर्य है। कौन है? सूर्य है। पूरा ब्रह्मांड का भी केंद्र सूर्य है और सौर मंडल का भी केंद्र सूर्य है। आगे है कि ग्रह का गति नियम कौन दिया? तो ग्रहों का गति नियम जो है ये दिया था आपको केपलर। ग्रहों का गति नियम कौन दिया था? केपलर ने दिया था। ग्रहों का गति की ग्रह जो है गति करते हैं, कौन कहा था? केपलर। इसलिए मैं दो तीन बार बोलता हूँ कि ताकि आपको दिमाग में अट जाए, जाके एडजस्ट हो जाए। सौर मंडल का खोज किसने किया था? तो सौर मंडल का खोज जो है कॉपरनिकस। किसने किया था? कॉपरनिकस। और ग्रहों का गति केपलर, ठीक है। और कॉपरनिकस ने ही कहा था कि जो सूर्य है जो सौर मंडल का केंद्र है। कौन बोला था ये भी पूछ देता है कि सूर्य जो है सौर मंडल का केंद्र है, ये किसने कहा था? तो कॉपरनिकस ने कहा था और इसको सत्यापित जो है गैलीलियो भाई ने हमारे किए थे। कौन किए थे? गैलीलियो भाई ने हमारे किए थे। सूर्य में होता है तो सूर्य में क्या होता है? तो सूर्य में जो है तो होता है नाभिकीय संलयन होता है, यानी चार हाइड्रोजन जो है, चार हाइड्रोजन बराबर जो है एक हीलियम बनता है। इसी के कारण नाभिकीय संलयन होता है। मिलना हुआ यानी संलयन और टूटना यानी विखंडन, ठीक है। सूर्य पृथ्वी से कितना गुना बड़ा है? तो सूर्य जो है पृथ्वी से 110 गुना बड़ा है। कितना गुना बड़ा है? 110 गुना बड़ा है। सूर्य में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा गैस है? तो अभी मैं बताया कि हाइड्रोजन है, क्योंकि इकहत्तर प्रतिशत है, तो सबसे ज़्यादा कौन सा है? हाइड्रोजन है। क्लियर? हाइड्रोजन है सबसे ज़्यादा। क्लियर? आगे चलते हैं। अपसौर की घटना कब होती है? अपसौर और उपसौर है, ठीक है, तो इसको कंठस्थ कर लीजिएगा थोड़ा सा, ठीक है। अपसौर की घटना कब होती है? तो अपसौर जो होता है वो चार जुलाई को होता है। कब होता है? अपसौर जुलाई जो, अपसौर जो होता है चार जुलाई को होता है। क्लियर? और उपसौर जो है तीन जुलाई, सॉरी चार जुलाई तीन जनवरी को एक उपसौर आता है। उपसौर की घटना तो तीन जनवरी को, ठीक है, इसको कंठस्थ कर लीजिएगा।
बहुत ही बार बार क्वेश्चन पूछता है। दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो दूसरा सबसे बड़ा ग्रह, सबसे बड़ा बृहस्पति, तो बृहस्पति के बाद कौन होता है? शनि, ठीक है। सबसे बड़ा बृहस्पति, उसके बाद जो है शनि होता है, ठीक है। पृथ्वी आकार में सबसे बड़ा ग्रह है, यानी कैमा है। पृथ्वी जो आकार में कैमा सबसे बड़ा ग्रह है, तो ये जो है पृथ्वी जो है पांचवा है। तो इससे पांच बड़ा कौन कौन है? तो पहला बृहस्पति है, दूसरा शनि है, उसके बाद अरुण है, उसके बाद वरुण एक है, उसके बाद जो है ये पृथ्वी है पांचवा नंबर पर, क्लियर। उसके बाद शुक्र है, उसके बाद मंगल है, उसके बाद बुध है, सबसे छोटा बुध है। क्वेश्चन है कि सौर मंडल का एकमात्र ग्रह जिस पर जीवन है, जीवन किस पर निर्भर, कौन पर है? तो आपका पृथ्वी है, एकमात्र ऐसा ग्रह है जिस पर जीवन आदमी है, जो लोग रह रहे हैं। सूर्य के बाद पृथ्वी के सबसे नज़दीक का तारा कौन है? तो सूर्य के बाद यानी सूर्य जो है सबसे नज़दीक है पृथ्वी का, लेकिन सेकंड में यानी दूसरा नंबर पर कौन उसके नज़दीक है? तो प्रैक्सिमा सेंचुरी, यानी ग answer is right answer, Proxima Centauri. आगे है हेलो नामक जो है ना, हेलो नामक धूमकेतु का परिक्रमण काल कितना होता है? तो हेलो नामक जो है ये जो है प्रत्येक छिहत्तर वर्ष पर एक परिक्रमा करता है, यानी छिहत्तर साल बाद दिखता है। कितना बाद दिखता है? छिहत्तर वर्ष बाद दिखता है। तो इससे क्वेश्चन और आते हैं, तो जो इसमें दिया हुआ है देखिए, इसको कह रहा है कि अभी मैं बताया कि ये हेलो नामक धूमकेतु कितने साल बाद दिखता है, यानी परिक्रमण काल कितना है, तो उसका जो है छिहत्तर वर्ष है। अब क्वेश्चन है कि हेलो नामक धूमकेतु अंतिम बार कब दिखा था? तो अंतिम बार जो है उन्नीस सौ छियासी में दिखा था। कब दिखा था? उन्नीस सौ छियासी में। तो आपसे क्वेश्चन ये पूछता है कि हेलो नामक धूमकेतु अब कब दिखेगा, ठीक है, तो आप उन्नीस सौ छियासी में आप छिहत्तर जोड़ दीजिएगा, उन्नीस सौ छियासी में छिहत्तर आप जोड़ दीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं कि चंद्र ग्रहण कब लगता है। तो चंद्र ग्रहण जो है कब लगेगा? तो पूर्णिमा के दिन, क्योंकि चंद्र कब दिखता है? पूर्णिमा को दिखता है, तो ग्रहण उसी दिन लगेगा, अमावस्या को तो दिखता ही नहीं है, अंदर ये अंधार होता है पूरा, तो उस दिन क्या दिखेगा वो, ठीक है, तो ऐसे तो नहीं दिखता भाई, उसमें क्या ग्रहण लगेगा। तो चंद्रमा जो है पूर्णिमा को दिखता है, ऐसे ध्यान में रखिएगा, इसलिए पूर्णिमा को लगता है, और सूर्य ग्रहण जो है अमावस्या को लगता है, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है भी कि सूर्य ग्रहण कब लगता है? तो अमावस्या को, और चंद्र ग्रहण पूर्णिमा को। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किसे कहते हैं? तो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो है एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर को कहते हैं, एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर को कहते हैं। क्लियर, कंठस्थ कर लीजिएगा इसको बाबू। कर्क किसे कहते हैं? तो कर्क जो है हम बोलते हैं साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश को। किसको बोलते हैं? कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश को बोलते हैं। अक्षांश किसको बोलते हैं, देशांतर किसको बोलते हैं? तो देखिए इसको भी।
आपका, और जो ऐसे ऐसे होता है ये खड़ा खड़ा, इसको देशांतर बोलते हैं। तो विषुवत रेखा भी जो है एक जीरो डिग्री अक्षांश को विषुवत रेखा बोलते हैं, और उससे साढ़े ऊपर जो हो गया साढ़े तेईस डिग्री उसको बोलते हैं आपको कर्क रेखा, और जो साढ़े तेईस डिग्री नीचे है, ठीक है, यानी हम कह सकते हैं कि उत्तरी अक्षांश, सीधे कह सकते हैं कि साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को कर्क रेखा और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश, क्योंकि ऊपर जो होता है नॉर्थ होता है और नीचे जो है साउथ होता है, तो साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश को हम क्या बोल सकते हैं, मकर रेखा कहेंगे, ठीक है। तो ये कंठस्थ कर लीजिएगा। ग्रीनविच समय से भारत का समय कितना आगे है, तो ये बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है, साढ़े पाँच घंटा, पाँच घंटा तीस मिनट जो है ग्रीनविच से आगे है। क्लियर। आगे देशांतरों की संख्या कितनी है, तो अभी मैं बता रहा था कि देशांतर कहते किसको है, तो ये देखिए पृथ्वी है, ये अक्षांश हो गया नीचे, ये देशांतर हो गया। तो अगर बंद है पृथ्वी तब तो एक सौ अस्सी देशांतर होते हैं, ठीक है, एक सौ अस्सी होता है देशांतर। लेकिन जब ये पूरा खुलता है ब्रह्मांड, जब आपका जो पार्ट ऐसे बन जाता है तो इसमें जो है तीन सौ साठ देशांतर होते हैं। कितने होते हैं देशांतर? तीन सौ साठ देशांतर होते हैं। और अक्षांश जो होता है एक सौ अस्सी होगा, एक सौ अस्सी और देशांतर तीन सौ साठ। लेकिन अगर ऑप्शन एक सौ इक्यासी है तो एक सौ इक्यासी मारेंगे, क्योंकि जो ये है देखिए बीच में जीरो डिग्री जो है वो विषुवत रेखा, ये भी अक्षांश है, तो नब्बे को ऊपर होता है नब्बे को नीचे होता है, तो नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी, एगो ये जीरो वाला हो गया तो एक सौ इक्यासी फिर हो जाता है आपका अक्षांश। देशांतर कहेगा तीन सौ साठ, अक्षांश कहेगा तो एक सौ इक्यासी, एक सौ इक्यासी ऑप्शन नहीं है तो एक सौ अस्सी हम मारेंगे, ठीक है, क्लियर। तो बस इतना ही तक। आगे आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बढ़ाएं, जितना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, तो आपको ये पंद्रह से सोलह मिनट में टोटल ब्रह्मांड का क्वेश्चन जो आपको पूछा जाता है वो करा दिया गया है। तो बस इतना ही तक, बाकी आपका काम है कि आप किस तरीके से पढ़ते हैं, कितना इसको याद करते हैं। जय हिंद, जय भारत, और कमेंट में कर लिखना ना भूलें। Thank you.